दोस्तो आज करेंगे हम DIY pond का setup जिसमें मैं कुछ plants डालूँगा जो कि मुझे पास के ही तलाब से मिल जाते हैं और एक money plant भी मैं यहां use कर लेता हूँ अपने garden से निकाल के इस setup को मैं जितना हो सके उतना natural बनाने का हुशिश करता हूँ इसलिए मैं इसमें मटका भी डाल देता हूँ ताकि अच्छा hiding space बे मिले और कुछ stones वगरा रखके यह काफी अच्छा लग रहा है इसमें मैं molly fishes को रखने का सोच रहा हूँ लेकिन आप मुझे comment में बताना कि इसमें कौन से और fishes मैं add करूँ लेकिन बाद में मैं इसमें से money plant को बाहर निकाल लेता हूँ क्योंकि बहुत ज़ादा मेरे को plant लग रहा था इसमें और last में मैं इसमें कुछ बुंदे methylene glue के add कर देता हूँ ताकि इससे जो भी harmful bacteria और parasite होंगे वो खतम हो जाए और 3-4 दिन के लिए मैं पानी को ऐसे ही रख दूँगा ताकि water अच्छे से cycle हो जाए से बाद next वीडियो में हम कुछ fishes को add करेंगे और मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही है तो like and subscribe करते जाना